खबरों वाले शेयर्स आज कौन कौन से हैं ये भी समझ लेते हैं। हमारे साथ शरद जुड़ चुके हैं पूरी जानकारी लेकर। शरद गुड मॉर्निंग, बताइए।
गुड मॉर्निंग पूजा। तो सबसे पहले जो है एजीएम्स के बारे में जो है की अपडेट्स दे देते हैं। सन फार्मा का एजीएम हुआ था और यहाँ पे जो है दो अहम खबर आए हैं। सबसे पहले कंपनी ने गाइड किया है कि आगे जाते हुए सिंगल हाई डिजिट ग्रोथ या लो डबल डिजिट ग्रोथ जो है कंपनी का ग्रोथ का अनुमान रहेगा। इसका मतलब 6 से लेकर 14 परसेंट तक का जो है रेंज दिया गया है। इसके अलावा जो है Dilip Shanghvi को जो है MD को नियुक्त कर दिया गया अगले पाँच साल तक, तो ये एक इंपॉर्टेंट ट्रिगर रहने वाला स्टॉक में। बीपीसीएल के भी एजीएम आई थी और यहाँ पे दो अहम खबर आए हैं। सितंबर के आखिरी में, सितंबर एंड में जो है कोची में उनकी एक क्रूड यूनिट की शटडाउन होने वाली है और ये मेंटेनेंस के लिए होने वाला है। इसके अलावा क्रूड के इम्पोर्ट के लिए रूस के साथ जो है बातचीत भी शुरू हो जाएगी। इसके अलावा अदानी एंटरप्राइज फोकस में रहेगा। यहाँ पे सेबी ने एनडीटीवी के जो वारंट कन्वर्जन है उनको लेकर सफाई मांगी है और वीसीपीएल जो है वो जो आइडेंटिटी है जहाँ से वो स्टेक खरीद रहे थे वो जो है अब उन्होंने सेबी ने कहा कि मामले को लेकर वो कंफ्यूजन जल्दी दूर करेंगे। Shivalik bimetal control small cap space से कंपनी है, यहाँ पे दो पर एक बोनस शेयर जो है two is to one ratio का जो है बोर्ड ने मंजूरी दे दी है और चेयरमैन के तौर पे एस एस संधू को जो है वापस अपॉइंट किया गया है। मैक्रोकेट डेवलपर्स जो है एनसीडी से लगभग 250 करोड़ रुपए जुटाने वाले हैं। किम्स में भी एक एक्विजिशन आई है, स्पैन मेडिसर्च लाइफ साइंस को लगभग आप कह सकते हैं 51 परसेंट स्टेक 80 करोड़ के वैल्यू पे खरीदारी की है। इसके अलावा BEML और shipping corporation of India focus में रहने वाला है, जहाँ पे सरकार कह रही है कि जो विनिवेश की जो प्रक्रिया है उसको जो है और ज़्यादा बूस्ट मिलने वाली है और अक्टूबर तक जो है लैंड और उनके जो एसेट्स हैं उन दोनों में जो है डिमर्ज किया जा सकता है, उसका संभावना रहेगा। और इसके अलावा जो सेकेंडरी ऑफर्स होती है उसमें आरसीएफ और एनएफएल उसका भी पेस पिकअप होने वाला है। अब एक और रिपोर्ट्स आ रही है यहाँ पे जो है आपकी एटीएफ प्राइसिंग पे जो है चेंजेस आ सकते हैं उनके प्राइसिंग मैकेनिज्म को। अब ये जो प्राइसिंग मैकेनिज्म रहने वाला है डोमेस्टिक कैरियर्स के लिए वो फ्लेक्सिबल बेसिस पे प्राइसिंग पे रहने वाला है और ये चेंज अगर होता है तो उसके कारण जो एटीएफ कॉस्ट में जो है लगभग 15 परसेंट का जो है एक टाइप से डाउनटिक देखने मिलेगा। अगर एटीएफ प्राइसेस कम हो रहे हैं क्योंकि ऑलमोस्ट 40 परसेंट प्रोडक्शन कॉस्ट जो टोटल कॉस्ट जाता है एयरलाइन चलाने में वो एविएशन टर्बाइन फ्यूल का होता है, तो इसके कारण एक पॉजिटिव इम्पैक्ट जो है आपको एविएशन कंपनी जैसे स्पाइस जेट, इंटरग्लोब एविएशन को देखने मिल सकता है। और याद रखिएगा कि लगभग जनवरी से लेकर अभी तक 50 परसेंट से ज़्यादा एटीएफ प्राइसेस में बढ़ोतरी देखने मिली है। इसके अलावा बात करेंगे एनालिस्ट मीट अपडेट्स की और यहाँ पे दो अहम एनालिस्ट मीट अपडेट्स हुए हैं। सबसे पहला हुआ है पतंजलि का। यहाँ पे जो है कंपनी ने जो पाँच साल का जो फूड बिजनेस का गाइडेंस है वो तीस हज़ार से बढ़ा के पैंतीस हज़ार कर दिया है और जो फूड बिजनेस की मार्जिन है उसका एक्सपेक्टेशंस लगभग 15 से लेके 20 परसेंट तक रखा है। अगले चार से पाँच साल में 75 परसेंट जो मुनाफा है वो उनके फूड ब्रांड से आने वाला है और जो रिमेनिंग 25 परसेंट है, जो बाकी का 25 परसेंट है, वो खाद्य तेल यानी कि एडिबल ऑयल से आने वाला है। इसके अलावा कमिंस इंडिया भी फोकस में रहेगा एंड ऑफकोर्स कैपिटल गुड्स और जो कैपेक्स की स्टोरी प्ले आउट हो रही है और बहुत अच्छे मूवमेंट देखने मिल रही है सारे शेयर्स में, तो यहाँ पे कमिंस इंडिया के मैनेजमेंट कमेंट्री स्ट्रॉन्ग आई है। उन्होंने कहा है कि जो पिछले तीन महीने में जो माफ़ करेगा तीन तिमाही में जो है एक्सपोर्ट डिमांड बरकरार रखी है और डोमेस्टिक फ्रंट में भी जो है एक स्ट्रॉन्ग डिमांड ट्रेंड देखने मिली है। और इसके अलावा जो है सप्लाई चेन की दिक्कतें हालांकि ज़रूर आई है, उसके कारण जो है रेवेन्यू पे असर पड़ा है और वो अगर सप्लाई चेन इश्यूज नहीं होता तो उनका अनुमान है कि रेवेन्यू 10 से लेके 20 परसेंट तक और ज़्यादा होता। और बाकी सारे सेगमेंट्स जो उनके ऑपरेशनल हैं उनमें भी एक पॉजिटिव कमेंट्री देखने मिली है।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया शरद ये सारी जानकारी देने के लिए। तो काफ़ी ढेर सारी खबरें हैं जिनका कि असर आज हम देखेंगे कि इन कंपनियों पर देखने को मिल सकता है।